जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग gail यानी कि gas authority of India limited company के बारे में बात करेंगे। आज इस कंपनी के क्वार्टर थ्री के नंबर जारी हुए हैं और नंबर बेहद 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 अच्छे आए हैं, जो इसके सभी शेयर होल्डर्स के लिए बहुत खुशखबरी देने वाली खबर है। तो इस वीडियो में हम लोग इसी क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के ऊपर चर्चा करेंगे और इसके बारे में बहुत कुछ सीखने और जानने को मिलेगा आपको। तो बने रहिए इस वीडियो को लास्ट तक। देखिए, जो gail कंपनी है भारत सरकार की एक बहुत महत्वपूर्ण कंपनी है। यह जो कंपनी है नेचुरल गैस और पेट्रोकेमिकल के प्रोडक्शन से जुड़े हुई कारोबार करती है। इसका अगर मार्केट कैप देखें तो चौंसठ हज़ार छः सौ छियानवे करोड़ रुपया है और मार्केट कैप के लिहाज से कंपनी काफ़ी बड़ी तो नहीं है, लेकिन फिर भी लार्ज कैप कंपनी में यह आ जाएगी। अगर शेयर प्राइस की बात करें तो एक सौ सैंतालीस रुपया है। देखिए, सरकारी कंपनी है, सरकारी कंपनियों के शेयर प्राइस कुछ ज़्यादा नहीं होते और काफ़ी धीरे धीरे बढ़ते हैं, लेकिन लोग इसको अपने पोर्टफोलियो में इसलिए रखते हैं क्योंकि साल में दो तीन बार डिविडेंड देते हैं। हाई लगा चुका है दो सौ रुपये के आसपास, अर्थात कंपनी का शेयर प्राइस अधिकतम दो सौ रुपये के आसपास तक आया है। बात करें बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग की, तो यह आज यानी कि तीन फरवरी दो हज़ार बाईस को हुआ है और इसमें इसी मीटिंग में कंपनी ने क्वार्टर थ्री के नंबर जारी किए हैं। हालांकि डिविडेंड देने की कोई बात नहीं हुई है क्योंकि अभी पिछले ही साल दिसंबर में इस कंपनी ने डिविडेंड दिए हैं, तो कोई भी कंपनी इतनी जल्दी जल्दी डिविडेंड नहीं देती। अब हम लोग इसके क्वार्टर थ्री के नतीजों को एक बार देख लेते हैं। कंपनी ने जो क्वार्टर थ्री के नंबर जारी किए उसके लिए मैंने एक खूबसूरत सा चार्ट आपके लिए बनाया है ताकि आपको बातें आसानी से समझ में आ सके। क्वार्टर थ्री के नंबर इसमें दर्शाए गए हैं, क्वार्टर टू का यह है और यह जो कॉलम बना है पिछले साल के क्वार्टर थ्री के नंबर को दर्शाने के लिए बनाया गया है। अब देखिए, क्वार्टर थ्री में कंपनी का रेवेन्यू छब्बीस हज़ार पाँच सौ संतानवे करोड़ का हुआ है, जो कि क्वार्टर टू में बाईस हज़ार छप्पन करोड़ का था। सिर्फ बाईस हज़ार से छब्बीस हज़ार सिर्फ तीन माह में आप समझ सकते हैं कि कंपनी किस रफ्तार से ग्रो कर रही है। और अगर साल भर पहले की बात करें तो पंद्रह हज़ार आठ सौ निन्यानवे करोड़ का रेवेन्यू प्राप्त हुआ था, यानी कि सालाना स्तर पर भी और क्वार्टरली स्तर पर भी कंपनी का रेवेन्यू बढ़ा है। अगर खर्चे की बात करें तो क्वार्टर थ्री में कंपनी ने बाईस हज़ार दो सौ दो करोड़ रुपए खर्च किए हैं और क्वार्टर टू में कंपनी ने अठारह हज़ार आठ सौ दस करोड़ रुपए खर्च किए थे तथा साल भर पहले कंपनी ने चौदह हज़ार चौंतीस करोड़ रुपए खर्च किए थे। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि जिस रफ्तार से कंपनी का रेवेन्यू बढ़ा है, कंपनी के खर्चे भी उसी रफ्तार से बढ़ते जा रहे हैं। लेकिन अच्छी बात यह है कि कंपनी के खर्चे कंपनी के रेवेन्यू से अधिक नहीं हो रहे हैं, अर्थात कंपनी उतना ही खर्चा करे जितना कमा रही है, उससे कम ही कर रही है। और अगर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें, जिसे शुद्ध मुनाफा कहते हैं, क्योंकि प्रॉफिट आफ्टर टैक्स टैक्स वैक्स देने के बाद जो रुपया बचता है कंपनी के पास उसको कहते हैं। तो क्वार्टर थ्री में कंपनी को प्रॉफिट आफ्टर टैक्स हुआ है अड़तीस सौ करोड़ रुपए का, जो कि क्वार्टर टू में सिर्फ अट्ठाईस सौ बहत्तर करोड़ रुपए का था। तो अट्ठाईस सौ से सीधे अड़तीस सौ करोड़, लगभग एक हज़ार करोड़ का शुद्ध मुनाफा हुआ है कंपनी को सिर्फ तीन माह में। अगर साल भर पहले देखा तो अठारह सौ संतानवे करोड़ का मुनाफा हुआ था। अर्थात कंपनी का जो शुद्ध इनकम है, शुद्ध मुनाफा है, वो क्वार्टरली और ईयरली बेसिस पर लगातार बढ़ते जा रहा है। अर्निंग पर शेयर की बात करें, जिसको शॉर्टकट में ईपीएस कहते हैं, या साल भर में एक शेयर पर कितना रुपया बढ़ा इसको दर्शाता है। तो क्वार्टर थ्री में कंपनी का अर्निंग पर शेयर आठ रुपये इक्यावन पैसा का हुआ है, जो कि क्वार्टर टू में छः रुपये उनचास पैसा का था।
और साल भर पहले यानी कि पिछले साल क्वार्टर थ्री में चार रुपये अठारह पैसा का था। तो ओवरऑल अगर देखें तो कंपनी के ने जो क्वार्टर थ्री के नंबर जारी किए उसमें कंपनी का revenue, profit after tax, earning per share हर एक चीज़ बढ़ रहा है। अब अगर होल्डिंग पैटर्न्स की बात करें तो सरकारी कंपनी तो जाहिर सी बात है कि इसके जो प्रमोटर्स की होल्डिंग होगी ज़्यादा होगी, बावन प्रतिशत हिस्सेदारी है प्रमोटर्स की, पब्लिक की हिस्सेदारी सिर्फ पाँच पॉइंट तीन प्रतिशत है। ज़्यादातर इसकी हिस्सेदारी F I I D I वाले लेके बैठे हुए हैं बयालीस पॉइंट सात प्रतिशत। तो आपने देखा कि कंपनी ने जो क्वार्टर थ्री के नंबर जारी किए हैं वो अच्छे आए हैं। तो उम्मीद करता हूँ मैंने जो बातें बताई आपको समझ में आई होंगी। वीडियो पसंद आया होगा। अगर मन में कोई सवाल है तो आप हमसे पूछ सकते हैं। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।